अब कैसी है दीदी आपकी तबीयत?
भाई मैं ठीक हूँ, तू मेरी ज़्यादा फिक्र मत किया कर।
दीदी आप झूठ बोल रही हो, आपकी तबीयत अभी भी ठीक नहीं है। मैं ऐसा करूँगा, शाम को आते वक्त आपकी दवाई ले आऊँगा। दीदी अब मैं चलता हूँ और जाकर अपना बिरयानी का ठेला लगाता हूँ।
ठीक है, ध्यान से जाना।
ठीक है दीदी।
ठीक है भाई।
और बताओ ब्रजेश भाई, तुम्हारा शहर में कारोबार कैसे चल रहा है?
भाई कारोबार तो मेरा अच्छा चल रहा है, पर मैं सोच रहा हूँ अपना कारोबार गांव में भी चलाऊँ।
सोच तो काफ़ी अच्छी है तुम्हारी।
हाँ यार, पर मैं सफ़र में आते आते बहुत थक गया हूँ और मुझे भूख भी बहुत तेज़ लगी है।
तो क्या हुआ भाई, हम हैं ना, चलो आओ हम तुम्हें बिरयानी खवाते हैं।
अरे वाह यार, बिरयानी बिरयानी तो मुझे बहुत पसंद है।
चलो भाई अब चलते हैं, देर किस बात की।
ओए बिरयानी वाले, चल तीन प्लेट बिरयानी लगा दे।
ठीक है भैया, अभी लगा देता हूँ। ये लो साहब बिरयानी।
धन्यवाद छोटू।
क्यों बे, तू कब आएगा अपनी औकात से बाज? तुझे अच्छे से पता है मुझे तेज मसाला पसंद है।
जी साहब अभी डाल देता हूँ।
क्या बात है छोटू, ऐसी बिरयानी मैंने आज तक नहीं खाई। बहुत अच्छा स्वाद है तेरे हाथों में। सच में यार, पेट भर गया पर नियत नहीं भरी।
धन्यवाद साहब।
भाई मैं अभी आता हूँ, मेरी कंपनी से कॉल आया है।
क्यों बे, तेरी औकात कैसे हुई हमारे दोस्त से बात करने की? तू अपनी औकात भूल गया क्या?
तुझे पता नहीं है हम कौन है, आगे से अपनी औकात में रहना।
चले यार अब चलते हैं।
साहब मेरे बिरयानी के पैसे तो दे दो।
क्या कहा तूने, बिरयानी के पैसे? बेटा शायद तू जानता नहीं है, हम इस एरिया के डॉन हैं और किसी की हिम्मत नहीं है हमसे पैसे मांगने की।
फिर तूने हिम्मत कैसे करी गरीब?
साहब आपने बिरयानी खाई है तो पैसे देने ही पड़ेंगे, वरना मैं अपने मालिक को क्या जवाब दूंगा।
अपने मालिक से जाकर हमारा नाम ले लिए, आखिर पूरे एरिया में खौफ है हमारा। चल अब निकल जाए यहाँ से, वरना तुझे तेरे मालिक के पास जाने लायक नहीं छोड़ूंगा। चलो बैठे यहाँ से।
आ गए आप दोनों?
हाँ भाई आ गए, चलो चलते हैं।
अच्छा, तूने पैसे दे दिए बिरयानी वाले के?
हाँ भाई उसके पैसे दे दिए, तुम टेंशन मत लो।
अच्छा यार चलो ठीक है। वैसे यार एक बात बोलूँ, उसकी बिरयानी बहुत अच्छी लगी, मज़ा आ गया खा के।
अच्छा चलो ठीक है भाई, अब हम चलते हैं।
रब्बा वे रब्बा वे ओ रब्बा वे। दर्द ये क्यों झोली में आए, किस्मत ने ये दिन क्यों दिखाए। अश्क जो इन आँखों ने पा।
भाई वो देखो बिरयानी वाला लड़का जिसकी कल हमने बिरयानी खाई थी, चलो चलकर बिरयानी खाते हैं।
अरे यार ब्रजेश भाई, तुम्हें क्या उसकी बिरयानी पसंद आती है? हमें तो सबसे घटिया बिरयानी लगती है उसकी।
तुम्हें पता नहीं इसकी बिरयानी क्यों ख़राब लगती है, मुझे तो इसकी बिरयानी बहुत अच्छी लगती है। तुम्हारा तो मुझे पता नहीं, पर मुझे उसकी बिरयानी खानी है। चलो बिरयानी खाते हैं।
अरे छोटू क्या बात है, आज तो तू पढ़ भी रहा है। खैर तीन प्लेट बिरयानी लगा दे।
ठीक है भैया।
अबे ओ गरीब, कितना टाइम लगाएगा? चल जल्दी से तीन प्लेट बिरयानी लगा दे।
अरे भाई तुम ये क्या बोल रहे हो, इसे प्यार से बोलो, बिरयानी तो ये फिर भी दे देगा।
अरे भाई तुम्हें नहीं पता, ये गरीब बहुत चालाक होते हैं। इनकी मासूमियत और बातों में कभी नहीं आना चाहिए।
हाँ भाई ये ठीक बोल रहा है, जब तक इनको टाइट नहीं किया जाता ये किसी की नहीं सुनते।
ये लो साहब बिरयानी।
ये ले छोटू अपने पैसे, आज की बिरयानी तेरी बहुत टेस्टी थी।
अरे भाई आपने क्यों दे दिए पैसे, हम दे देते।
अरे कोई बात नहीं यार, उस दिन तुमने पैसे दिए थे, आज मैंने दे दिए।
कोई बात ही नहीं भाई, आज भी हम दे देंगे।
अरे कोई बात नहीं यार, जब मैं बिरयानी खा सकता हूँ तो पैसे भी दे सकता हूँ।
क्यों भाई गरीब, तुझे समझ में नहीं आया? चल पैसे वापस कर भाई के।
अरे यार तुम ये क्या बोल रहे हो, उसे पैसे मैंने ही तो दिए हैं।
अरे भाई तुम समझ क्यों नहीं रहे हो, ये biryani wala बहुत हराम है। देखो इसको, ये कितना भोला बन रहा है तुम्हारे सामने। खैर रुको, ये अभी करेगा तुम्हारे पैसे वापस।
क्यों भाई हरामखोर, तुझे समझ में नहीं आता जब हम मना करें।
साहब इसमें मेरी क्या गलती है? मुझे लगता है इनकी बात मुझे सुन लेनी चाहिए। ये अमीर लोग हैं, मेरा काम बंद करवा देंगे। अगर मेरा काम बंद हो गया तो मैं अपनी दीदी का इलाज कभी भी नहीं करवा पाऊंगा। ये लो साहब अपने पैसे, ये मुझे बाद में दे देंगे।
आज तो तूने हमारे पैसे वापस कर दिए, पर आज के बाद हमसे पैसे मत मांगना।
भाई आज तो इसे सबक सिखाना पड़ेगा।
हद होती है यार किसी चीज़ की, क्यों मार रहे हो इस बच्चे को?
भाई तुम्हें नहीं पता ये गरीब कितने हराम है और तुम्हारे सामने मासूम बन के दिखा रहे हैं।
और तुम्हें मालूम है ये बहुत बड़ा चोर है, ये किसी की भी चोरी कर लेता है। इसने कई बार हमारी चोरी कर ली।
हाँ भाई, इसने हमारा फ़ोन भी चुरा लिया था।
क्यों भाई गरीब, चल बता भाई को, तूने चोरी की थी या नहीं की थी?
हाँ साहब, मैंने इनके पैसे चुराए थे।
क्या तूने इनके पैसे चुराए थे? छी, मैं तो तुझे अच्छा बच्चा समझता था। आज के बाद नहीं आऊँगा मैं कभी। मैं तुम गरीब लोगों को ईमानदार और अच्छा समझता था, पर आज तूने ये हरकत की, मुझे शर्म आ रही है।
भाई मेरी बात मानो, इसकी ठेली और सामान दोनों बखेर देते हैं, वरना ये किसी और के साथ भी ऐसी करेगा।
हाँ भाई ये ठीक कह रहा है।
हाँ तुम ठीक कह रहे हो, वरना ये औरों के साथ भी ऐसा ही करेगा।
अगर मिले खुदा तो
भैया मत करो ना मेरा नुकसान, वरना मैं मालिक को क्या जवाब दूंगा। साहब जी ने रोक लो, ये बिरयानी की ठेली मेरी नहीं है, मैं बहुत गरीब हूँ। आपने ये क्या करवा दिया?
ये सब तुझे चोरी करने से पहले सोचना चाहिए था।
अरे भाई इस चोर के मुंह क्या लग रहे हो, चलो चलते हैं यहाँ से।
क्या हुआ भाई, तू इतना दुखी क्यों है?
कुछ नहीं दीदी, जब मैं आज बिरयानी लेके गया था। दीदी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं क्या करूं? दीदी अब मैं आपका इलाज भी नहीं करवा पाऊंगा।
भाई तू बिल्कुल भी परेशान मत हो और मेरी चिंता तो बिल्कुल भी मत कर। वो है ना ऊपर वाला, वो सब देख रहा है और सब ठीक कर देगा।
क्यों भाई गरीब, पहले मेरा नुकसान करा दिया और अब यहाँ मजे से बैठा है।
भाई तू ठीक तो है ना?
चल निकल यहाँ से और से भी लेते जा अपनी बीमार बहन को। आज के बाद अपनी शक्ल मत दिखा देना, निकलो यहाँ से।
भाई मैंने तुम्हारा काम कर दिया है और उन्हें गांव से निकाल दिया। अब वो कभी भी वापस नहीं आ पाएंगे।
चल ठीक है।
भैया मेरी बात सुनो।
हद है यार, तुम गरीब हो सभी, कहीं भी चोरी कर लेते हो। सही किया था उन लोगों ने उस दिन तेरे साथ, तू फिर भी नहीं सुधरा।
साहब ये आप क्या बोल रहे हो? मैंने तो आपका पर्स लौटाने के मारो बुलाया था जो यहाँ पर गिर गया था। साहब हम गरीब चुप हैं, इसका मतलब ये नहीं हम चोर हैं।
यार मैं तो इसे बहुत गलत समझता था, ये तो बहुत ही अच्छा बच्चा है।
क्या करूँ अब मैं? अपनी दीदी की दवाई कहाँ से लाऊं? एक काम करता हूँ, किसी के पास जाकर नौकरी मांग लेता हूँ।
छोटू, मैं कई दिन से तुझे ढूंढ रहा हूँ और आज जाकर मिला है।
क्यों, क्या हुआ साहब?
भाई उस दिन के लिए सॉरी बोलना था मुझे, उस दिन मैंने तुझे कुछ ज़्यादा ही सुना दी।
कोई बात नहीं साहब, हम गरीबों को तो सभी बोलते हैं। चलो ठीक है साहब, मैं चलता हूँ।
अरे छोटू, तू कहाँ जा रहा है इतनी जल्दी में?
साहब मैं घर जा रहा हूँ, मेरी दीदी को कई दिन से दवाई नहीं मिली। मैं बिरयानी बेचकर अपनी दीदी की दवाई लाता था, वो काम भी तुम लोगों ने मेरा बर्बाद कर दिया। मेरी दीदी बहुत बीमार है, अगर जो उन्हें दवाई नहीं मिली तो वो मर जाएंगी।
छोटू, तू मुझे लेकर चल अपनी दीदी के पास, मैं लेकर चलता हूँ दवाई।
ठीक है भैया चलो।
दीदी उठो, देखो मैं आपके लिए दवाई ले आया। दीदी क्या हुआ आपको? साहब देखो ना मेरी दीदी को मुझसे बात क्यों नहीं कर रही।
छोटू, तेरी दीदी अब इस दुनिया में नहीं रही, वो तुझे छोड़कर चली गई।
दीदी मुझे माफ़ कर दो, मैं आपकी दवाई टाइम पर नहीं ला पाया।
छोटू, अब तू क्या करेगा?
मुझे मेहनत करके बहुत बड़ा आदमी बनना है और गरीबों की मदद करनी है।
छोटू, मुझे ये समझ में नहीं आया, तूने उस दिन चोरी क्यों की थी? आखिर क्या मजबूरी थी तेरी?
नहीं साहब, मैंने चोरी नहीं की। वो हर रोज़ मेरी बिरयानी खाते थे और पैसे भी नहीं देते थे। मुझे डरा धमका कर वो झूठ बुलवाया करते थे।
तो छोटू, तूने मुझे बताया क्यों नहीं था?
साहब आपने कभी मौका ही ना दिया, आप उनकी बातों में आ जाया करते थे।
यार मैं कितना गलत था।
क्या हुआ साहब, आप क्या सोच रहे हो?
कुछ नहीं यार, मैं सोच रहा हूँ मुझसे इतनी बड़ी गलती कैसे हो गई और मैं ऐसे लड़कों के साथ रहता था। पर यार मैंने तेरे साथ बहुत गलत किया, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे।
कोई बात नहीं साहब।
छोटू, अब तक जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब मैं तेरी मदद करूँगा। मेरा एक रेस्टोरेंट है, तुम उसमें मन लगाकर काम करना और कामयाबी हासिल करना।
ठीक है भैया।
छोटू, ये रहा हमारा रेस्टोरेंट, तू खूब मेहनत करना और इसे शहर का नंबर वन रेस्टोरेंट बना देना।
ठीक है भैया, मैं पूरी कोशिश करूँगा।
चल ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेसन भाई, आज अपना होटल शहर का नंबर वन होटल बन गया है।
हाँ भाई, हमारा होटल बहुत अच्छा चल रहा है और हमें इससे काफ़ी मुनाफा भी हो रहा है।
हाँ भाई, तेरी मेहनत और लगन ने इस होटल को टॉप होटल बना दिया।
अरे भाई क्या हुआ, तू इतना उदास क्यों रहता है?
अरे यार पता नहीं ब्रजेश को क्या हो गया, कई साल हो गए अब तो मिला भी नहीं। फ़ोन करता हूँ तो बिजी हूँ बिजी हूँ कहकर इग्नोर कर देता है। कुछ समझ में नहीं आ रहा अब मैं क्या करूँ।
वैसे यार एक बात बोलूं, जब से अपना ना उस बच्चे को मारा है ना, जब से ब्रजेश ने मिलना बंद कर दिया।
हाँ यार तू ठीक कह रहा है, चल आज ब्रजेश के होटल में चलते हैं और उससे चल के वहीं बात करते हैं। अरे ब्रजेश भाई, अरे ब्रजेश भाई क्या हुआ तुम्हें? तुम हमसे बात क्यों नहीं करते हो, हमेशा इग्नोर करते हो?
बताओ क्या बात है और तुम यहाँ पर क्या करने आए हो?
भाई दोस्त हैं हम तुम्हारे, तुमसे मिलने आए हैं।
लेकिन मुझे तुम जैसे लोगों से नहीं मिलना जो गरीबों को सताते हो और झूठ बोलते हो।
अरे भाई तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, आज तक हमने किसी गरीब को नहीं सताया।
क्या तुम सच बोल रहे हो? इसे जानते हो ये कौन है?
नहीं भाई मैं नहीं पहचान पाया, वैसे कौन है ये?
ये वही बच्चा है जिस पर तुमने चोरी का इल्ज़ाम लगाया था और मुझसे झूठ बोला था।
क्या भाई ये वही बच्चा है?
हाँ, ये वही बच्चा है और उस दिन तुम्हारी वजह से इसकी दीदी की जान इसकी आंखों के सामने चली गई।
तुम्हें एक बात बोलूं, किसी को एक दो रुपए देने से कोई इंसान गरीब नहीं बनता। और उस दिन तुम्हारी इसी वजह से मेरी दीदी की जान चली गई।
भाई तू हमें माफ़ कर दे, हमने उस दिन तेरे साथ बहुत गलत किया था।
मैं कैसे माफ़ कर दूं तुम लोगों को, तुमने तो मेरी मेहनत के पैसे भी नहीं दिए थे। अगर उस दिन तुम मुझे पैसे दे देते और मेरा नुकसान नहीं करते तो मेरी दीदी की जान नहीं जाती।
भाई मेरी बात तो सुन।
इससे पहले मुझे कुछ बीता हुआ याद आए, चले जाओ यहाँ से।
भाई तुम तो हमारी बात सुनो।
तुम्हें अभी सुनाई नहीं दिया क्या बोला कपिल ने? चलो जाओ मेरी आंखों के सामने से।
Yeah, you already know. We roll.